तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग देखिए इलेवंथ क्लास का chapter number eleven electric current through conductors ये चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं दोस्तों ये electriccurrent क्या होता है। electriccurrent को समझने के लिए हम यहाँ पर एक एग्जांपल लेते हैं। सपोज दोस्तों यहाँ पर देखिए ये एक मेटल का कंडक्टर है। तो ये जो मेटल का कंडक्टर है इसके अंदर बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं दोस्तों, ठीक है। इसके अंदर देखिए फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ओके, जिसके ऊपर निगेटिव चार्ज होता है। और ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है वो इधर उधर घूम रहे होते हैं, फ्रीली घूम रहे होते हैं, ठीक है, रैंडमली घूम रहे होते हैं, ओके, ये किसी भी डायरेक्शन में रैंडमली घूम रहे होते हैं ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स। लेकिन जब दोस्तों हम देखिए इस कंडक्टर को यहाँ पर अगर एक सेल कनेक्ट करेंगे ना, एक सेल या फिर बैटरी कनेक्ट करेंगे ना, और यहाँ पर की को ऑन करेंगे तो ये सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में घूमना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रॉन्स घूमना स्टार्ट करते हैं मतलब क्या है, चार्ज घूमना स्टार्ट करता है, चार्ज फ्लो करता है ना, इलेक्ट्रॉन के साथ साथ निगेटिव चार्ज भी फ्लो करता है, ठीक है। तो इस चार्ज के फ्लो को ही दोस्तों electriccurrent बोला जाता है, ठीक है। तो फिर दोस्तों ये जो electriccurrent है इसकी डेफिनेशन आप कैसे लिखोगे? electriccurrent आई लेटर से दिखाया जाता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं ये electriccurrent की डेफिनेशन। तो डेफिनेशन क्या है देखिए दोस्तों, flow of charge per unit time is called as electriccurrent. electriccurrent क्या होता है? It is charge flow per unit time, okay. कितना चार्ज फ्लो कर रहा है पर यूनिट टाइम, उसको दोस्तों electriccurrent बोला जाता है। तो ये electriccurrent का फॉर्मूला आप कैसे लिखोगे? Electriccurrent, electriccurrent is equal to what? Is equal to charge upon time, ठीक है, ओके। चार्ज दोस्तों हम क्यू लेटर से दिखाते हैं, टाइम हम टी लेटर से दिखाते हैं, और electriccurrent हम आई लेटर से दिखाते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों I is equal to Q upon T, ये फॉर्मूला मिल जाएगा आपको करंट का। तो दोस्तों करंट का फॉर्मूला तो आपको यहाँ पे मिल चुका है। तो फिर दोस्तों करंट जो है उसका यूनिट क्या होगा? किसी भी क्वांटिटी का यूनिट निकालने के लिए उसका फॉर्मूला देखना पड़ता है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जो करंट है उसका यूनिट क्या होगा, देखिए unit of current, electriccurrent, unit of electriccurrent क्या होगा। देखिए electriccurrent का जो फॉर्मूला है उसके अंदर चार्ज अपॉन टाइम है, तो चार्ज का यूनिट क्या होता है दोस्तों? चार्ज का यूनिट हमें पता है कूलम होता है, ओके। और टाइम का यूनिट क्या होता है? टाइम का यूनिट होता, यूनिट होता है दोस्तों यहाँ पर देखिए सेकेंड। तो कूलम पर सेकेंड यही है दोस्तों करंट का यूनिट। तो ये जो कूलम पर सेकेंड है, देखिए ये ऐसे दिखाते हैं ना, कूलम हम सी सिंबल से दिखाते हैं और सेकेंड हम एस सिंबल से दिखा-, दिखाते हैं, ठीक है। तो ये कूलम पर सेकेंड जो है यही है दोस्तों करंट का यूनिट। लेकिन दोस्तों ये जो कूलम पर सेकेंड है इसी को एम्पियर बोला गया है। एम्पियर नाम का एक साइंटिस्ट था, उसकी याद में इसको एम्पियर बोला गया है, ठीक है। तो हम electriccurrent जो है उसका यूनिट एम्पियर मानते हैं और इसका सिंबल क्या है, ए, कैपिटल ए। जैसे आपको 5 एम्पियर करंट दिखाना है तो आप 5 एम्पियर ऐसे बोलते हैं, 10 एम्पियर करंट दिखाना है तो आप 10 एम्पियर ऐसे बोलते हैं। 1 एम्पियर का मतलब क्या है दोस्तों, 1 एम्पियर मतलब 1 कूलम पर सेकेंड, 1 कूलम पर सेकेंड, ठीक है।
अब दोस्तों करंट की डेफिनेशन हमें यहाँ पे पता चल चुकी है, फॉर्मूला हमें यहाँ पे पता चल चुका है, ठीक है, उसका यूनिट भी हमें पता है, करंट का एम्पियर होता है। लेकिन दोस्तों करंट को मेजर करने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं उस इंस्ट्रूमेंट का नाम क्या है? जैसे टाइम को मेजर करने के लिए दोस्तों हम लोग स्टॉप वॉच का यूज़ करते हैं ना, क्लॉक का यूज़ करते हैं। वैसे दोस्तों electriccurrent को मेजर करने के लिए हम कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं? तो दोस्तों electriccurrent को मेजर करने के लिए एक इंस्ट्रूमेंट यूज़ किया जाता है या डिवाइस यूज़ किया जा-, जाता है, आप बोल सकते हो, उसको बोलते हैं एमीटर, ठीक है। तो ये एमीटर का सिंबल ऐसे है दोस्तों, देखिए ये एमीटर का सिंबल ऐसे है, ओके। दो एंड्स होते हैं, एक पॉजिटिव टर्मिनल होता है इसका, एक नेगेटिव टर्मिनल होता है। ये इस एमीटर को करंट को मेजर करने के लिए आपको जो सर्किट है उसके अंदर सीरीज़ में लगाना होता है, ठीक है। जैसे ये एक सर्किट है, इस सर्किट में अगर आपको करंट मेजर करना है तो ये जो एमीटर है इसको आपको सीरीज़ में लगाना है। मतलब देखिए ये सेल का पॉजिटिव टर्मिनल है, ये नेगेटिव टर्मिनल है, ठीक है। तो इसको आपको लगाना है कुछ इस तरीके से। देखिए यहाँ पर आपको कट करके ये एमीटर ऐसे लगाना होता है और इसका जो पॉजिटिव टर्मिनल है वो सेल के पॉजिटिव टर्मिनल से और जो नेगेटिव टर्मिनल है वो सेल के नेगेटिव टर्मिनल से आपको कनेक्ट करना होता है, ठीक है। ये एमीटर आपको इस सर्किट के अंदर का जो करंट है वो करंट कितना है वो बताता है। तो अब हमने देखा दोस्तों electriccurrent क्या होता है। अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं पोटेंशियल डिफरेंस का मतलब क्या है। तो दोस्तों ये जो पोटेंशियल डिफरेंस है ये वी लेटर से दिखाया जाता है। जैसे करंट I लेटर से दिखाते हैं हम, वैसे पोटेंशियल डिफरेंस वी लेटर से दिखाया जाता है। और पोटेंशियल डिफरेंस का जो यूनिट है दोस्तों वो वोल्ट है, ओके। तो जैसे कभी आपने पूछा होगा कोई बैटरी का, अ, पोट-, वोल्टेज कितना है, ठीक है, तो वोल्टेज आप पूछ रहे हो मतलब आप पोटेंशियल डिफरेंस पूछ रहे हो, ठीक है। उसके दो टर्मिनल्स के बीच पोटेंशियल डिफरेंस कितना है आप पूछ रहे हो, ठीक है। तो दोस्तों ये जो पोटेंशियल डिफरेंस है इसकी डेफिनेशन तो हम बाद में देखेंगे, लेकिन सबसे पहले देखते हैं ये पोटेंशियल डिफरेंस का यूज़ क्या है। तो सपोज दोस्तों आपके पास देखिए दो वायर्स हैं, ये दो वायर्स हैं और उसको बल्ब से यहाँ पे कनेक्ट किया गया है, बल्ब उसको यहाँ पे कनेक्ट किया गया है, ठीक है। तो दोस्तों ये जो वायर है और ये जो बल्ब है इसके अंदर से करंट को फ्लो होने के लिए ये दो पॉइंट के बीच पोटेंशियल डिफरेंस होना ज़रूरी है। अगर ये दो पॉइंट के बीच पोटेंशियल डिफरेंस नहीं होगा तो इस वायर के अंदर और इस बल्ब के अंदर करंट फ्लो नहीं होगा। तो ये जो पोटेंशियल डिफरेंस का यूज़ है वो करंट को फ्लो करने के लिए, ठीक है, चार्ज को फ्लो करने के लिए। तो अगर ये दो पॉइंट के बीच पोटेंशियल डिफरेंस नहीं होगा तो करंट इसके अंदर फ्लो नहीं हो सकता, ठीक है। तो ये पोटेंशियल डिफरेंस प्रोड्यूस करने का काम कौन करता है? ये करता है दोस्तों सेल या फिर आप बोल सकते हो बैटरी, ओके। तो अगर ये दो पॉइंट्स अगर किसी बैटरी से कनेक्ट करें, हम यहाँ पर देखिए, अगर किसी बैटरी से इसको हम यहाँ पर कनेक्ट करें और यहाँ पर की को ऑन करें तो इसके अंदर से क्या होगा, करंट फ्लो होना शुरू करेगा। पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल तरफ यहाँ पर देखिए करंट फ्लो करना शुरू करेगा, ओके। तो जब ये करंट फ्लो करेगा तो ये बल्ब ब्लो हो जाएगा, ठीक है। तो करंट को फ्लो होने के लिए ये जो दो पॉइंट्स है, ये दो पॉइंट के बीच पोटेंशियल डिफरेंस होना ज़रूरी है। और ये दो पॉइंट के बीच पोटेंशियल डिफरेंस कौन पैदा करता है दोस्तों, ये बैटरी पैदा करती है। बैटरी के जो तर-, दो टर्मिनल्स होते हैं इनके बीच पोटेंशियल डिफरेंस होता है। तो इस टर्मिनल को अगर हम ये एंड कनेक्ट करेंगे और इस टर्मिनल को हम ये एंड कनेक्ट करेंगे तो ये दो पॉइंट के बीच भी पोटेंशियल डिफरेंस पैदा हो जाएगा, ठीक है।
तो यहाँ से हमें दोस्तों एक बात पता चली कि potential difference is necessary for current to flow. Current को फ्लो करने के लिए पोटेंशियल डिफरेंस ज़रूरी होता है। तो इसको इमेजिन करने के लिए हम यहाँ पे एग्जांपल लेते हैं दोस्तों। देखिए जैसे, अ, करंट को फ्लो करने के लिए पोटेंशियल डिफरेंस ज़रूरी होता है, तो वैसे ही दोस्तों वाटर को फ्लो करने के लिए क्या ज़रूरी होगा, प्रेशर डिफरेंस ज़रूरी होगा। तो पानी को फ्लो करने के लिए दोस्तों प्रेशर डिफरेंस की ज़रूरत होती है। देखिए मैं आपको ये चीज़ एक डायग्राम के थ्रू यहाँ पर बताता हूँ। तो सपोज़ दोस्तों आपके पास यहाँ पर देखिए एक टैंक है, पानी का एक टैंक है, और यहाँ पर आपके पास एक दूसरा टैंक है पानी का, ठीक है। और ये दो टैंक्स यहाँ पर देखिए एक पाइप के थ्रू कनेक्ट किए गए हैं। इस टैंक में जो पानी है उसकी लेवल ये है, और ये टैंक में पानी की जो लेवल है वो ये सेम लेवल है, ठीक है। तो अगर ये ऐसे कनेक्ट किया गया है तो इन दोनों का जो प्रेशर है वो सेम है, इसका प्रेशर और इसका प्रेशर सेम है दोस्तों। तो यहाँ पे कोई प्रेशर डिफरेंस नहीं है, इसकी वजह से इस पाइप के अंदर से पानी फ्लो नहीं होगा, ठीक है। इन दोनों के बीच अगर प्रेशर डिफरेंस नहीं है तो पानी फ्लो नहीं होगा। लेकिन अगर यही दो टैंक्स हम अगर इस तरीके से कनेक्ट करें, मान लेते हैं एक टैंक की हाइट ऐसे रखेंगे हम, ठीक है, और दूसरा जो टैंक है उसको ऐसे रखेंगे, ठीक है, और पाइप जो है उसको हम ऐसे कनेक्ट करेंगे, ओके। एक टैंक में मान लेते हैं अब पानी इतना है, दूसरे टैंक में मान लेते हैं पानी इतना है। अब देखिए दोस्तों ये जो टैंक है इसके अंदर का प्रेशर ज़्यादा है और ये जो पानी है इसके अंदर प्रेशर क्या है, यहाँ का इस पॉइंट का प्रेशर कम है, तो पानी क्या करेगा अब यहाँ से यहाँ फ्लो करेगा, ठीक है। तो जैसे पानी को फ्लो करने के लिए प्रेशर डिफरेंस ज़रूरी होता है, वैसे ही दोस्तों करंट को फ्लो होने के लिए दो पॉइंट के बीच पोटेंशियल डिफरेंस ज़रूरी होता है, ओके। तो दोस्तों पोटेंशियल डिफरेंस की ज़रूरत क्या है ये तो हमें समझ में आ चुका है, लेकिन एग्जैक्टली पोटेंशियल डिफरेंस की डेफिनेशन क्या है उसको अब हम यहाँ पर समझेंगे। तो दोस्तों ये पोटेंशियल डिफरेंस की डेफिनेशन क्या है, देखिए it is, it is work done, it is work done per unit charge, per unit charge, ठीक है। इसका मतलब क्या है, जो पोटेंशियल डिफरेंस है उसका फॉर्मूला क्या होगा दोस्तों, potential difference is equal to work done per unit charge, मतलब work done upon charge, work done upon charge, ये फॉर्मूला है दोस्तों पोटेंशियल डिफरेंस का, और ये डेफिनेशन है। इसका मतलब अब हम, अब हम यहाँ पर समझते हैं। तो सपोज दोस्तों एक यहाँ पर देखिए एक सेल है, इसका पॉजिटिव टर्मिनल निगेटिव टर्मिनल है, और इस सेल को अगर दोस्तों यहाँ पर आप देखिए कोई एक बल्ब कनेक्ट कर दोगे, ओके, और यहाँ पर की को ऑन कर दोगे तो क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे देखिए करंट फ्लो करने लगेगा। करंट फ्लो करता है मतलब क्या होता है कि चार्ज फ्लो करता है, ठीक है। तो ये चार्ज जब फ्लो करेगा तो चार्ज क्या करेगा, इस बल्ब को ब्लो करेगा, मतलब चार्ज यहाँ पर कुछ काम कर रहा है ना, ठीक है। तो वो काम डिवाइडेड बाय वो जो चार्ज काम कर रहा है वो चार्ज, इन दोनों के रेशो को दोस्तों पोटेंशियल डिफरेंस बोला जाता है, ठीक है।
तो दोस्तों पोटेंशियल डिफरेंस का फॉर्मूला हमें पता है, पोटेंशियल डिफरेंस की डेफिनेशन हमें पता है। तो दोस्तों ये जो पोटेंशियल डिफरेंस है इसका यूनिट क्या होगा? तो किसी भी क्वांटिटी का यूनिट निकालने के लिए हमें उसका फॉर्मूला देखना होता है। तो पोटेंशियल डिफरेंस का फॉर्मूला हमें पता है दोस्तों, इसके अंदर देखिए work done divided by charge है। तो फिर दोस्तों इसका यूनिट क्या होगा? वर्क डन का यूनिट क्या होता है? जूल। और चार्ज का यूनिट क्या होता है दोस्तों? कुलम। तो वैसे तो पोटेंशियल डिफरेंस का यूनिट क्या होना चाहिए था? जूल पर सेकेंड होना चाहिए था, ठीक है। लेकिन इस जूल पर सेकेंड को ही एक नाम दिया गया है दोस्तों, जिसका नाम है क्या है? वोल्ट है। तो जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो वोल्ट में मेजर करते हैं और सिंबल है उसका वी। ओके, एक वोल्ट का मतलब क्या होता है? एक वोल्ट का मतलब होता है एक जूल पर कुलम। ओके, तो अब दोस्तों पोटेंशियल डिफरेंस की डेफिनेशन हमें यहाँ पे पता चल चुकी है, ठीक है। उसका हमें यहाँ पे देखिए फॉर्मूला पता चल चुका है और उसका यूनिट भी हमें यहाँ पे पता चल चुका है। तो पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर कैसे करते हैं, कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं? जैसे करंट को मेजर करने के लिए मैंने आपको बताया कि एमीटर यूज़ करते हैं, वैसे दोस्तों पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर करने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट है? तो पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर करने के लिए आप बोल सकते हो कि आप वोल्ट मीटर यूज़ कर सकते हो। वैसे तो अलग अलग डिवाइसेस हैं, बाद में आप पढ़ने वाले हो इसके बारे में, ठीक है, क्लास ट्वेल्थ में। लेकिन एक सबसे आसान डिवाइस जो है, ईजी अवेलेबल जो डिवाइस है, ठीक है, उसको हम वोल्ट मीटर बोलते हैं। तो पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर करने के लिए हम वोल्ट मीटर का यूज़ करते हैं। तो ये जो वोल्ट मीटर है दोस्तों, देखिए device use to measure potential difference is volt meter. तो जो वोल्ट मीटर है इसका सिंबल क्या है? इसका सिंबल होता है दोस्तों यहाँ पर देखिए वी। ओके, ये पॉजिटिव टर्मिनल, ये नेगेटिव टर्मिनल। जैसे करंट को मेजर करने के लिए हम जो एमीटर यूज़ करते थे, ये एमीटर देखिए हम सीरीज़ में कनेक्ट करते थे ना, हम यहाँ पर कनेक्ट करते थे इसको, ठीक है। लेकिन पोटेंशियल डिफरेंस जो है दोस्तों, ये पोटेंशियल डिफरेंस दो पॉइंट का होता है, किसी एक पॉइंट का नहीं होता है, दो पॉइंट का होता है, ठीक है। इसीलिए ये जो वोल्ट मीटर है, ये वोल्ट मीटर हमें दो पॉइंट पे कनेक्ट करना होता है। जैसे कि सपोज आपको इस पॉइंट का और इस पॉइंट का पोटेंशियल डिफरेंस मेजर करना है, तो ये जो वोल्ट मीटर है ये आपको ऐसे कनेक्ट करना होगा, इसको आपको पैरेलल में कनेक्ट करना होगा, क्योंकि ये दो पॉइंट की प्रॉपर्टी है पोटेंशियल डिफरेंस, तो इसको दो पॉइंट पे कनेक्ट करना होता है, इसीलिए इसको पैरेलल में कनेक्ट करते हैं हम, ठीक है। तो यहाँ पे जो रीडिंग मिलेगा आपको, इस दो पॉइंट के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस आपको यहाँ पर मिलेगा, ठीक है। अगर आपको ये दो पॉइंट के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस पता करना है तो आप यहाँ पे कनेक्ट कर दोगे, वोल्ट मीटर को आप ऐसे कनेक्ट कर दोगे, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जो पोटेंशियल डिफरेंस का कंसेप्ट है ये खत्म होता है, ओके। अब नेक्स्ट कंसेप्ट है यहाँ पे पढ़ना है कि direction of electric current, electric current की डायरेक्शन क्या होती है। तो दोस्तों ये जो electriccurrent है आई, सर्किट में इसकी डायरेक्शन क्या एज्यूम करनी है आपको। तो अब देखते हैं दोस्तों ये जो electriccurrent है इसकी डायरेक्शन क्या होती है। तो सपोज दोस्तों देखिए यहाँ पर एक सर्किट है, यहाँ पर एक सेल कनेक्ट किया गया है, इसका ये पॉजिटिव टर्मिनल है, ये निगेटिव टर्मिनल है, यहाँ पे एक प्लग की है और यहाँ पे एक बल्ब को कनेक्ट किया गया है। तो जैसे आप यहाँ पर प्लग को इंसर्ट करते हो, मतलब की को ऑन करते हो, क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे करंट फ्लो करना शुरू करेगा, ठीक है। और करंट की डायरेक्शन क्या होती है, करंट की डायरेक्शन हमेशा दोस्तों पॉजिटिव टर्मिनल से लेके निगेटिव टर्मिनल तक होती है, ठीक है। ये डायरेक्शन पॉजिटिव टर्मिनल से निगेटिव टर्मिनल की तरफ होती है, मतलब करंट पॉजिटिव टर्मिनल से निगेटिव टर्मिनल की तरफ फ्लो करता है, ठीक है, ओके।
तो दोस्तों करंट पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल की तरफ फ्लो करता है, लेकिन जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, देखिए यहाँ पे मैंने आपको बताया था हर कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, वायर के अंदर इलेक्ट्रॉन्स होंगे, तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं ये इलेक्ट्रॉन्स नेगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ फ्लो करते हैं, लेकिन करंट जो है वो पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल की तरफ फ्लो करता है, ठीक है। तो दोस्तों ये जो करंट है, करंट पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल की तरफ और इलेक्ट्रॉन्स नेगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ, ऐसा क्यों है? क्योंकि दोस्तों जब करंट की डिस्कवरी हुई थी तब साइंटिस्ट लोगों को लगा कि पॉजिटिव चार्ज मूव करता है, ठीक है, पॉजिटिव चार्ज मूव करता है नेगेटिव चार्ज की तरफ, ठीक है, इसीलिए उन्हें उन्होंने जो है करंट की डायरेक्शन पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल एज्यूम की। लेकिन बाद में कुछ सालों बाद उनको पता चला कि पॉजिटिव चार्ज नहीं फ्लो करता, बल्कि इलेक्ट्रॉन्स जो है वो नेगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव की टर्मिनल की तरफ फ्लो करते हैं, ठीक है। लेकिन क्या हुआ दोस्तों, तब तक जो है सारी किताबें, सारे सर्किट्स वगैरह जो है वो तैयार हो चुके थे, उनकी डायग्राम तैयार हो चुकी थी, ठीक है, तो वो डायरेक्शन चेंज करना पॉसिबल नहीं था। इसीलिए हमने क्या किया दोस्तों, साइंटिस्ट लोगों ने क्या किया कि ये जो करंट की डायरेक्शन है पॉजिटिव से नेगेटिव, इसको ऐसे ही रखा और इसको क्या बोला कि डायरेक्शन ऑफ कन्वेंशनल करंट, ये जो करंट है इसको direction of conventional current, direction of conventional current बोला गया, ठीक है, ओके। मतलब करंट की डायरेक्शन उन्होंने वही रखी, लेकिन इलेक्ट्रॉन कहाँ से कहाँ फ्लो होते हैं अगर किसी ने आपसे पूछा तो इलेक्ट्रॉन्स नेगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ फ्लो होते हैं, ऐसे आपको बोलना है। और करंट की डायरेक्शन क्या लेनी है दोस्तों, पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों electriccurrent की डायरेक्शन हमें पता चल चुकी है। electriccurrent की डायरेक्शन क्या होती है, पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल हमेशा, और इलेक्ट्रॉन्स कहाँ से कहाँ फ्लो करते हैं, नेगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ। अब बात करते हैं दोस्तों इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होती है। पिछला जो चैप्टर हमने स्टडी किया है इलेक्ट्रोस्टैटिक, उसके अंदर हमें पता है दोस्तों इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होती है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन हमेशा दोस्तों देखिए दो प्लेट्स होती हैं, एक पॉजिटिव चार्ज की प्लेट और दूसरी निगेटिव चार्ज की प्लेट। तो हमेशा इन दोनों के बीच इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होगी, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन हमेशा पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल की तरफ होती है, ये हमें पता है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों अगर एक कंडक्टर है, मान लेते हैं ये कंडक्टर है, ठीक है, ओके, और यहाँ पे अगर आपने एक सेल या फिर बैटरी को अगर कनेक्ट कर दिया तो दोस्तों ये बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल है, ये निगेटिव टर्मिनल है। की को जब ऑन करते हो तो ये टर्मिनल क्या हो जाएगा पॉजिटिव, ये टर्मिनल क्या हो जाएगा दोस्तों निगेटिव। तो ये जो कंडक्टर है इसके अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होगी, पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल होगी, ठीक है, ओके। तो इसके अंदर जो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन होगी ना वो पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल की तरफ होगी। और जैसे कि हम लास्ट चैप्टर में पढ़ चुके हैं दोस्तों कि इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होती है, अगर वहाँ पे अगर आप कोई टेस्ट चार्ज लेके आते हो, कोई छोटा सा test charge, test charge by default positive होता है हमें पता है, ओके। तो अगर यहाँ पर अगर कोई टेस्ट चार्ज आप लेकर के आते हो तो इस टे, टेस्ट चार्ज के ऊपर किस डायरेक्शन में फोर्स लगेगा, उसी डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड होती है, ये हमें पता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर टेस्ट चार्ज लेके आओ पॉजिटिव चार्ज, तो इस डायरेक्शन में उसके ऊपर फोर्स लगेगा, ठीक है। तो पॉजिटिव चार्ज के ऊपर इस डायरेक्शन में फोर्स लगेगा, तो निगेटिव चार्ज के ऊपर मतलब इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर किस डायरेक्शन में फोर्स लगेगा दोस्तों, इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर इस डायरेक्शन में फोर्स लगेगा, ठीक है। इसीलिए इलेक्ट्रॉन्स इधर भागते हैं, ओके। तो दोस्तों यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन भी हमें पता चल चुकी है। तो यहाँ पे दोस्तों ये वीडियो खत्म होता है। अगली वीडियो में दोस्तों हम ड्रिफ्ट स्पीड क्या होता है इसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों आपसे अगली वीडियो में, धन्यवाद। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और वीडियोज़ को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए।